बहुत से फूलों वाले पौधों की कटिंग सिर्फ और सिर्फ बरसात में लगती है, स्पेशली जब बात परमानेंट फूलों वाले पौधों की आती है। उनकी जो ब्रांचेस होती हैं वो हार्डवुड टाइप की होती है और उनकी कटिंग ग्रो होने में थोड़ा सा समय ज़रूर लग जाता है। आज की इस वीडियो में शेयर करूंगी कुछ ऐसे परमानेंट फूलों वाले पौधे जिनकी कटिंग आप इस समय समय रहते बरसात में लगा सकते हैं। और ये फूलों वाले पौधों की कटिंग जो है आपको बहुत आसानी से आपके सराउंडिंग एरिया में, रोड साइड एरिया में, पार्क एरिया में इनके पौधे बहुत ज़्यादा ग्रो किए जाते हैं। आप वहाँ से फ्री में इन पौधों की कटिंग को लाकर अपने घर में ग्रो कर सकते हैं। नर्सरी जाकर इन पौधों को महंगे महंगे दामों में खरीदने की ज़रूरत नहीं है। Hello everyone, once again welcome back to my channel. आज की इस वीडियो में बहुत से फूलों वाले पौधों को कटिंग से लगाना भी बताऊंगी, वो भी पूरे अपडेट के साथ। वीडियो के आखिर तक ज़रूर बने रहें और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक शेयर के साथ साथ चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। के लिए मैं पॉटिंग मिक्स यहाँ पर शेयर कर देती हूँ। फ्रेंड्स, यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, एक भाग मैंने मिट्टी लिया है, एक भाग इसमें मैंने बालू का मिलाया और एक भाग इसमें कोकोपीट है। बरसात की वजह से मेरी मिट्टी जो है वो उसमें मॉइस्चर जो वो बना हुआ है। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, कटिंग ग्रो करने के लिए मैंने इन वेस्ट प्लास्टिक की बॉटल्स का एक हिस्सा जो है वो कट किया हुआ है, जिसमें मैं मिट्टी भर रही हूँ और इसी में ही मैं कटिंग जो है वो लगा दूँगी। फ्रेंड्स, नॉर्मली हम कटिंग किसी भी मिट्टी में लगा देंगे, कटिंग आसानी से ग्रो हो जाती है, लेकिन बरसात में क्या होता है, कटिंग सूखने के बजाय ओवर वाटरिंग से ज़्यादा जो है वो गल जाती है। अगर आप सिंपल बालू में भी लगा देंगे उसमें भी बहुत अच्छे रिजल्ट्स मिलेंगे। फ्रेंड्स, स्क्रीन पर जो प्लांट आप देख रहे हैं ये है चांदनी। चांदनी एक परमानेंट फूलों वाला पौधा होता है, इसमें सफ़ेद रंग के फूल आते हैं। इसकी वैसे बहुत सारी वेराइटीज़ होती हैं। जो वेराइटी आप देख रहे हैं ये बड़ी वाली चांदनी है जिसमें डबल पेटल के फ्लावर्स जो हैं वो ब्लूम कर रहे हैं। बरसात में इस पौधे की ग्रोथ बहुत अच्छे से हो जाती है और ये पौधे पूरा साल बहुत अच्छी फ्लावरिंग करते हैं। उस इस समय बारिशों में आप इन पौधों को फ्री में कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। मैं सजेस्ट करूँगी इन पौधों को नर्सरी जाकर ख़रीदने की ज़रूरत नहीं है, ये पौधे आपके सराउंडिंग एरिया में बहुत ज़्यादा ग्रो किए जाते हैं। आप फ्री में भी कटिंग लाकर अपने घर में ग्रो कर सकते हैं। पाँच से छः इंच की कटिंग को आप कट कर लीजिए। कटिंग बड़ी ज़्यादा ना पतली होनी चाहिए ना ज़्यादा मोटी होनी चाहिए। एक मीडियम साइज़ की आप कटिंग लेके नीचे की लीव्स को हटा के एक से दो इंच आप किसी भी मिट्टी में लगा दीजिए। ये पौधे इस समय विदाउट रूटिंग हार्मोन के भी लग जाते हैं। यहाँ पर ये देखिए मैंने कटिंग लगा दी है। कटिंग लगाने के बाद आप इसे कुछ दिन के लिए इनडायरेक्ट बारिशों वाली जगह पर रख सकते हैं। हल्की फुल्की बौछार से तो पौधों की ग्रोथ अच्छी होती है, लेकिन एक्सेस में ओवर वाटरिंग से हमेशा हमारे पौधों की कटिंग जो है वो बरसात में गल जाती है। नेक्स्ट मैं इसकी अपडेट भी शेयर कर देती हूँ। फ्रेंड्स, ये पाँच दिन की अपडेट है जो मैं आप सब फ्रेंड्स के साथ शेयर कर रही हूँ। पाँच दिन में चांदनी प्लांट की जो कटिंग है वो ग्रो हो चुकी हुई है। यहाँ पर ये देखिए कितनी अच्छे से उसकी जो जड़ें हैं वो डेवलप हुई हैं। तो आप भी इस समय बहुत आसानी से फ्री में इन पौधों को कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इस समय बारिशों का फ़ायदा उठाते हुए आप पारिजात फ्लावरिंग प्लांट को भी कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसे हार श्रृंगार भी कहा जाता है। ये परमानेंट फूलों वाला पौधा होता है और भगवान विष्णु का ये प्रिय फूलों वाला पौधा होता है। इसमें सफ़ेद रंग के फूल आते हैं और फूलों में भीनी भीनी सी खुशबू भी रहती है। इसके जो फूल होते हैं वो रात के समय खिलते हैं और सुबह के समय इसके जो फूल होते हैं वो गिर जाते हैं और ये ऐसे फूल हैं जो गिरने के बाद भगवान को चढ़ाए जाते हैं।
इस पौधे की कटिंग आसानी से ग्रो हो जाती है। यहाँ पर आप देख सकते हैं अपने मदर प्लांट से मैंने पाँच से छः इंच की कटिंग को कट कर लिया हुआ है। कटिंग के नीचे की लीव्स आप जो है वो हटा दीजिए और एक से दो नॉड एरिया आप इसे किसी भी मॉइस्ट मिट्टी में दबा दीजिए। खाली रेत में भी इस पौधे की कटिंग आठ से दस दिन में जो है वो ग्रो हो जाती है। अच्छे से कटिंग को मिट्टी में दबा देना है, कटिंग हिले जुले नहीं, इसलिए मिट्टी में अच्छे से इसे फिक्स करना है। और कटिंग लगाने के बाद इसे एक दो दिन के लिए शेडी एरिया में रख दीजिए या फिर आप इन्हें वहाँ रख सकते हैं जहाँ पर हल्की फुल्की बारिश की बौछार इसमें पड़ती रहे। इससे पौधे की ग्रोथ बहुत अच्छे से हो जाती है। याद रहे ओवर वाटरिंग से पौधों को ज़रूर बचा के रखें। इस समय बहुत ज़्यादा ह्यूमिडिटी हो रही है क्योंकि बारिशें काफ़ी हो रही हैं, तो इस समय जो भी कटिंग होती है वो सूखने के बजाय ओवर वाटरिंग से ज़्यादा गल रही है। नेक्स्ट मैं इसकी अपडेट भी शेयर कर देती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, इस वाले वेस्ट में मैंने जो कटिंग लगाई थी, अब आप यहाँ पर ये देख सकते हैं कितने अच्छे से इस पौधे की ग्रोथ जो है वो चल रही है। ये देखिए हल्की हल्की सी इसकी जड़ें जो है वो भी आप सब फ्रेंड्स को जो है वो दिख रही होंगी। नर्सरी में ये पौधे बहुत ही कॉस्टली मिलते हैं, लेकिन इस समय बारिशों का फ़ायदा फ़ायदा उठाते हुए आप इन पौधों को बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट जो है वो घर में ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स ये देखिए, ये है क्रैनबेरी हिबिस्कस प्लांट। ये एक परमानेंट फूलों वाला पौधा होता है और ये हिबिस्कस की बहुत ही रेयर वेराइटी होती है। इसके फूल काफ़ी खूबसूरत और बिग साइज़ के होते हैं। बरसात से लेकर ये पौधे सर्दियों तक बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करते हैं और ये बिल्कुल सही समय होता है इन पौधों को आप कटिंग से और बीज दोनों से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। यहाँ पर ये देखिए, मैंने इनके मदर प्लांट जो है वो अभी तक रखे हुए हैं। उन्हीं से मैं एक इसकी पाँच से छः इंच की मैंने कटिंग को कट कर लिया हुआ है। और यहाँ पर ये देखिए, नीचे की लीव्स को हटा के मैं इसे इस वाले वेस्ट में मैंने मिट्टी डाली है। मिट्टी मेरी ऑलरेडी मॉइस्ट है, बस इसे हमने एक से डेढ़ इंच मिट्टी में दबा देना है। बी केयरफुल जब इस पौधे के साथ कोई भी वर्क करें, क्योंकि इसमें छोटे छोटे कांटे रहते हैं जो लग भी जाते हैं। आप ग्लव्स का इस्तेमाल ज़रूर करें। कटिंग लगाने के बाद मैंने इस ग्लास को उसी गमले में मैंने रख दिया था। अब आप ये देख सकते हैं, ये इसकी मैं अपडेट जो है वो शेयर कर रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, कितनी अच्छे से इसकी ग्रोथ जो है वो चल रही है। और ये देखिए, इस ग्लास से बाहर इस पौधे की जो रूट्स हैं वो बाहर आ रही हैं। तो मैं इसको निकाल कर भी आप सब फ्रेंड्स के साथ शेयर कर देती हूँ। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं इसकी जड़ें कितने अच्छे से जो है वो डेवलप हो चुकी हुई हैं। तो ये पौधे आप बहुत आसानी से इस समय कटिंग से ग्रो कर सकते हैं। इसके फूल काफ़ी खूबसूरत होते हैं, लंबे समय तक अपने पौधों पर खिलते रहते हैं। फ्रेंड्स ये देखिए, ये है ओलियंडर फ्लावरिंग प्लांट, जिसे कनेर भी कहा जाता है। ये भी परमानेंट फूलों वाला पौधा होता है। इसकी बहुत सारी वेराइटीज़ होती हैं। ये पौधे भी नॉन स्टॉप पूरे साल फ्लावरिंग करते रहते हैं। गुच्छों में इसमें फूल आते हैं। इसमें एक देसी वेराइटी भी होती है। इन पौधों को भी आप बिल्कुल फ्री में बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। जैसे कि आप ये देख सकते हैं, अपने मदर प्लांट से मैंने इसकी पाँच से छः इंच की मीडियम साइज़ की मैंने कटिंग जो है वो कट करी है, जिसे मैं इस वाले वेस्ट में मैंने मॉइस्ट मिट्टी डाली है। बस इसे एक से दो इंच आप इसे अच्छे से मिट्टी में फिक्स कर दीजिए। मैं हमेशा कटिंग लगाने के बाद जिस भी पॉट में या जिस भी वेस्ट में मैंने कटिंग लगाई होती है उसे मैं उसी गमले में रख देती हूँ, उसकी छाँव के नीचे रख देती हूँ। इससे पौधों को शेड भी मिलती जाती है और एक्सेस वाटरिंग से भी ये पौधे बच जाते हैं और जो हल्की फुल्की बारिश की बौछारें पड़ती हैं इससे पौधों की ग्रोथ अच्छी हो जाती है। कटिंग भी बहुत फास्टली जो है वो ग्रो करती है। इससे पहले भी मैंने कटिंग इस वाले वेस्ट में मैंने लगाई थी। अब आप यहाँ पर ये देख सकते हैं इस कटिंग की ग्रोथ कितने अच्छे से चल रही है, देखिए कितने अच्छे से इसकी जड़ें जो हैं वो सिर्फ 10 से 12 दिन में डेवलप हुई हैं। तो ये पौधे की कटिंग आप इस समय बहुत आसानी से ग्रो करके फ्री के पौधे इस समय मल्टीप्लाई कर सकते हैं। इसके अलावा फ्रेंड्स, जो पौधे हम कटिंग से रेडी करते हैं उनमें फ्लावरिंग जो है वो भी बहुत जल्दी स्टार्ट हो जाती है। फ्रेंड्स ये देखिए, ये है मैक्सिकन पिटूनिया प्लांट। ये पौधे भी आप इस समय कटिंग से आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इसमें एक साथ ढेरों फूल खिलते हैं, पूरा साल इसमें फ्लावरिंग जो वो होती रहती है। छोटे छोटे कंटेनर में लगाने के लिए ये बहुत ही बढ़िया परमानेंट फूलों वाला पौधा होता है। जैसे कि आप ये देख सकते हैं, अपने मदर प्लांट से मैंने इसकी दो कटिंग्स को कट करा हुआ है। नीचे की लीव्स को हटा के मैं इन कटिंग को इस वाले वेस्ट में मैंने मिट्टी डाली है। मिट्टी में मैं इसकी एक से डेढ़ इंच तक इनकी कटिंग को दबा दूंगी। आखिर में पानी देकर आप इसे कुछ दिन के लिए शेडी एरिया में रख दीजिए। ये इस पौधे की कटिंग बहुत आसानी से तीन से चार दिन में लग जाती है। यहाँ पर ये देखिए, मैंने दो कटिंग लगाई थी, इसमें हल्की हल्की से फूल आना भी शुरू हो चुके हैं। ये देखिए, एक जो की ग्रोथ बहुत अच्छे से चल रही है, एक कटिंग में इसकी बाहर निकाल कर भी बताती हूँ। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं कितनी अच्छे से इसकी जड़ें जो हैं वो डेवलप हो चुकी हुई हैं। जो पौधे हम कटिंग से लगाते हैं वो बहुत जल्दी जल्दी उसमें फूल आना जो है वो भी शुरू हो जाते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, ये दस दिन के बाद की अपडेट है। इसमें देखिए कितने अच्छे फूल जो हैं वो भी खिलना शुरू हो चुके हैं। तो ये पौधे आप इस समय कटिंग से आसानी से ग्रो करके इन पौधों को मल्टीप्लाई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट इस फूलों वाले पौधे की कटिंग आप इस समय बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं, वो है हमारा कैलनकोई फ्लावरिंग प्लांट। इसकी बहुत सारी वेराइटीज़ होती हैं। जो वेराइटी आप देख रहे हैं ये इसकी हाइब्रिड वाली वेराइटी है, जिसमें रंग बिरंगे गुच्छों में फूल आते हैं और इनके फूल लंबे समय तक खिलते रहते हैं। इस समय बरसात में आप इन पौधों को कटिंग से आसानी से इनके नए नए पौधे रेडी कर सकते हैं। सर्दियों तक ये पौधे बहुत अच्छी फ्लावरिंग पर भी आ जाते हैं। अपने मदर प्लांट से मैं इनकी कुछ हेल्दी टिप की कटिंग लेकर, जैसे कि आप ये देख सकते हैं, इस पॉट में मैंने मिट्टी डाली है। मिट्टी मेरी ऑलरेडी मॉइस्ट है, बस इनकी छोटी छोटी कटिंग लेकर आप इनको मिट्टी में दबा दीजिए। ये एक सकुलेंट टाइप का फ्लावरिंग प्लांट होता है, लीफ से भी आसानी से ये प्रोपोगेट हो जाते हैं। बस ओवर वाटरिंग से आप इन पौधों को बचा कर रखें, थोड़ा सा शेडी एरिया में रख दीजिए। मिट्टी हल्की मॉइस्ट रखें, बट सोगी मिट्टी से इनके जो पौधे और कटिंग्स होते हैं वो बहुत जल्दी ख़राब हो जाती हैं। नेक्स्ट यहाँ पर ये देख सकते हैं, जो मैंने कटिंग्स लगाई थी वो हल्की हल्की सी उसमें जड़ें जो हैं वो भी बनना शुरू हो चुके हैं। इवन कि ये जो लीव्स होती हैं, अगर आप इनको मिट्टी में दबा देंगे, इनमें भी जड़ें बहुत आसानी से बन जाती हैं और बहुत जल्दी इनमें भी छोटे छोटे बेबीज़ प्लांट निकलना शुरू हो जाते हैं। ये बहुत ही सुंदर फूलों वाला पौधा होता है, सर्दियों तक ये पौधे नॉन स्टॉप फ्लावरिंग करते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस पौधे की कटिंग आप इस समय बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं वो है केल, जिसे ऑर्नामेंटल कैबेज कहा जाता है। ये सर्दियों का एक सजावटी पौधा है। अगर आपने अपने पौधे समर में सेव करें तो वहाँ से इन पौधों की कटिंग को लेकर आप आसानी से इनके नए नए पौधे इस समय रेडी कर सकते हैं। बहुत जल्दी इस पौधे की कटिंग जो है विद इन वीक में ग्रो हो जाती है और ये पौधे बीज से भी आसानी से ग्रो हो जाते हैं, लेकिन बीज से ग्रो करने के लिए अभी सही समय नहीं है। अभी मौसम में थोड़ी सी ठंडक होगी तभी आप इन पौधे के बीज जो है वो सितंबर तक जो है वो लगा सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इसकी एक छोटी सी कटिंग इस वेस्ट में मैंने लगाई थी। ये देखिए विद इन वीक में इस पौधे की जो जड़ें हैं वो डेवलप हो जाती है। यानी कि ये पौधे अगर आप समर में सेव कर लें तो सर्दियों में इन पौधों को खरीदने की ज़रूरत नहीं है, आप कटिंग से आसानी से इनके नए नए पौधे इस समय रेडी कर सकते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस फूलों वाले पौधे की कटिंग आप इस समय बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं वो है चंपा फ्लावरिंग प्लांट। इसकी बहुत सारी वेराइटीज़ होती है, इसमें गुच्छों में फूल आते हैं और इसके जो फूल होते हैं वो लंबे समय तक अपने पौधों पर बने रहते हैं। इसमें भीनी भीनी सी खुशबू भी होती है।
और यहाँ पर आप देख सकते हैं, इस वाले पॉट में मैंने चार छोटी छोटी ढाई से तीन इंच की कटिंग डाली हुई थी। ढाई से तीन इंच की कटिंग भी चंपा फ्लावरिंग प्लांट की लग जाती है, उससे भी आप नए नए पौधे फ्री में बना सकते हैं। तो मैं इन पौधों को बाहर निकाल कर आपको बताती हूँ। तो यहाँ पर ही आप देख सकते हैं, एक ही पॉट में ये छोटी छोटी कटिंग कितने अच्छे से जो है वो ग्रो हो चुकी हुई हैं। ये देखिए कितने अच्छे से इनकी जो जड़ें हैं वो डेवलप हो चुकी हैं। लेकिन अब इन पौधों की ग्रो, अच्छी ग्रोथ के लिए अब मैं इनके जो पौधे हैं अलग अलग पॉट में जो है मैं शिफ्ट कर दूँगी। ये पौधे भी पूरा साल बहुत अच्छी फ्लावरिंग जो है वो करते हैं। तो इस समय बरसात में आप इन पौधों को कटिंग से आसानी से ग्रो करके इनके नए नए पौधे फ्री में बना सकते हैं। ये देखिए फ्रेंड्स, सिर्फ ढाई से तीन इंच की कटिंग से आप नए नए पौधे फ्री में बना सकते हैं। फ्रेंड्स, इस समय बरसात में आप चाहें तो बोगनवेल पौधे की कटिंग को बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। बोगनवेल एक परमानेंट फूलों वाला पौधा होता है। इसकी जो ब्रांचेज होती हैं वो काफ़ी हार्ड वुड टाइप की होती हैं और इस पौधे की कटिंग सिर्फ और सिर्फ बरसात में हंड्रेड परसेंट जो है वो ग्रो होती है। जैसे कि आप यहाँ पर ये देख सकते हैं, अपने मदर प्लांट से मैंने इसकी एक छोटी सी पेंसिल साइज़ की कटिंग को मैंने कट कर लिया हुआ है। कटिंग के नीचे के लीव्स को हटा के एक ब्रांच में इसका तिरछा सा कट लगा के किसी भी मॉइस्ट मिट्टी में या फिर बालू में आप इस पौधे की कटिंग को लगा दीजिए। कटिंग लगाते समय कुछ बातों का विशेष ध्यान रखें। कटिंग को कभी भी धूप वाली जगह पर नहीं रखना है। इसे बड़े-बड़े गमलों की छाँव में आप इसे रख सकते हैं। इससे इसको शेड भी मिलती रहेगी और हल्की फुल्की जो बारिशें हो रही हैं उससे इन पौधों की ग्रोथ बहुत अच्छे से होती है और जो हमारी कटिंग होती है वो बहुत ही फास्ट जो है वो ग्रो होती है। दूसरी एक बात का और ध्यान रखना है कि बार बार कटिंग को निकाल कर चेक नहीं करना है, इससे जो हमारी कटिंग है वो डिस्टर्ब हो जाती है और ऐसे में हमारी कटिंग जो है वो फेल हो जाती है। अदरवाइज़ ये पौधे की जो कटिंग है दस से पंद्रह दिन में बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है।
की कटिंग आप इस टाइम बहुत आसानी से ग्रो करके उनके फ्री के प्लांट बना सकते हैं। वो है हमारा बिगोनिया का प्लांट। और ये देखिए, ये भी एक मेरा मदर प्लांट है जिससे मैंने एक छोटी सी कटिंग को कट करा हुआ है। ये पौधे कटिंग से आसानी से ग्रो हो जाते हैं और समर में भी ये पौधे आसानी से सेव भी हो जाते हैं। और यहाँ पर ये देखिए, मैंने इसमें से एक छोटी सी कटिंग को कट करा हुआ है। फ्रेंड्स, इसकी एक से दो नोड एरिया लेकर आप इसे किसी भी वेस्ट में मिट्टी भर के मिट्टी को मॉइस्ट करके आप इसकी कटिंग को लगा दीजिए। ये पौधे की कटिंग आठ से दस दिन में आसानी से ग्रो हो जाती है। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने अपनी कटिंग जो है वो इस वाले वेस्ट में लगा दी है। नेक्स्ट मैं इसकी अपडेट भी शेयर कर देती हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड्स, जो मैंने कटिंग लगाई थी उसकी ग्रोथ बहुत ही अच्छे से चल रही है। अब मैं इसकी कटिंग को निकाल कर आपको चेक भी करवाती हूँ। तो यहाँ पर ये देखिए फ्रेंड, जो कटिंग मैंने इस वेस्ट में लगाई थी उसकी जड़ें बहुत अच्छे से यहाँ पर ये देख सकते हैं बन चुकी हुई हैं। तो ये पौधे की कटिंग भी आप बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। ये एक सकुलेंट टाइप का प्लांट होता है फ्रेंड्स। जब भी आप इसकी कटिंग को ग्रो करें पानी का ज़रूर ध्यान रखें, क्योंकि ओवर वाटरिंग से इनकी जो कटिंग्स है वो गल जाती हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस पौधे की कटिंग को ग्रो करके आप नए नए पौधे फ्री में बना सकते हैं वो है हमारा फ्रेंच मैरीगोल्ड। ये पौधे ऐसे होते हैं जो पूरा साल बहुत ही अच्छी फ्लावरिंग करते हैं और बहुत ही आसानी से कटिंग से और बीज द्वारा आप जब चाहें इनको ग्रो कर सकते हैं। आप चाहें तो इनके सूखे हुए फूलों को कहीं भी आप इनको डाल देंगे तो बहुत ही आसानी से इनके नए नए पौधे जो बना सकते हैं। और अगर आपको बहुत जल्दी इनमें फ्लावरिंग चाहिए तो आप इन पौधों को कटिंग से भी आसानी से ग्रो कर सकते हैं। इन पौधों की कटिंग जो है आठ से दस दिन में ग्रो हो जाती है।
फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस पौधे की कटिंग को आप बहुत आसानी से ग्रो करके उनके फ्री के plants बना सकते हैं वो है हमारा ये फोरविया मिली का प्लांट। इसकी कोई भी वेराइटी हो, इस पौधे की कटिंग को आप इस टाइम बहुत आसानी से ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, जब भी आप इस पौधे के साथ कोई भी वर्क करने जाएँ तो बी केयरफुल, क्योंकि इस पौधे के साथ बहुत सारे कांटे भी रहते हैं। आप ग्लव्स का भी प्रयोग कर सकते हैं। तो यहाँ पर ये आप देख सकते हैं, अपने मदर प्लांट से मैंने इसकी कुछ कटिंग्स जो है वो कट करी है। इनकी ब्रांचेस पर में से वाइट सैप निकलता है। जब भी आप कटिंग को ग्रो करने जाएँ तो आप कोशिश करें कि इनके सैप को स्टॉप होने दें, फिर इनकी कटिंग को ग्रो करें। तो यहाँ पर ये आप देखिए फ्रेंड्स, मैंने ग्लव्स नहीं डाले, इसलिए मैं थोड़ा बड़े ध्यान से इनको इस वाले पॉट में रख रही हूँ। तो ये पौधे की कटिंग बहुत आसानी से ग्रो हो जाती है। बस इस एक चीज़ का ज़रूर ध्यान रखें कि ओवर वाटरिंग बिल्कुल भी ना करें, इनकी मिट्टी को थोड़ा सा ड्राई बेसिस पर रखें, क्योंकि इनकी ब्रांचेस में भी काफ़ी मॉइस्चर जो है वो रहता है। अधिक पानी की वजह से इनकी जो कटिंग है बहुत जल्दी गल जाती है। तो इस चीज़ का आप ज़रूर ध्यान रखें। इस वाले पॉट में भी आप यहाँ पर ये देख सकते हैं, मैंने इसकी छोटी सी कटिंग जो थी वो डाल दी हुई थी और जिसमें फ्लावरिंग जो है वो भी स्टार्ट हो चुकी है। और ये मोस्ट हार्डी प्लांट है फ्रेंड्स, पूरा साल ये पौधे फ्लावरिंग करते रहते हैं।
फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस फूलों वाले पौधे की कटिंग आप इस समय आसानी से ग्रो कर सकते हैं वो है हमारा गोरी चोरी का फ्लावरिंग प्लांट, जिसे येलो बेल टिकोमा कहा जाता है। ये देसी वाली वेराइटी है जिसमें येलो कलर के flowers ब्लूम करते हैं और इसमें गुच्छों में फूल आते हैं। इस वाले पॉट में आप देख सकते हैं मैंने कुछ कटिंग इसकी लगाई हुई थी। ये देखिए कितने अच्छे से उसकी जड़ें जो है वो डेवलप हो चुकी हैं। ये परमानेंट फूलों वाला पौधा होता है जो सारा साल बहुत अच्छी फ्लावरिंग करता है। रोड साइड एरिया में इसके पौधे बहुत ज़्यादा ग्रो किए जाते हैं। वहाँ से भी इस पौधे को फ्री ऑफ कॉस्ट इसकी कटिंग लाकर घर में आसानी से ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, नेक्स्ट जिस फूलों वाले पौधे की कटिंग को ग्रो करके आप बहुत आसानी से नए नए पौधे फ्री में बना सकते हैं वो है हमारा पेंटास फ्लावरिंग प्लांट। ये एक परमानेंट फूलों वाला पौधा होता है जो छोटी छोटी कटिंग से आसानी से ग्रो हो जाता है। इसमें गुच्छों में फूल आते हैं और इसके जो फूल होते हैं वो लंबे समय तक अपने पौधों पर बने रहते हैं। तो यहाँ पर ये देखिए, ये पौधा भी मैंने कटिंग से ही ग्रो करा हुआ है। इस पौधे की कटिंग को ग्रो करने के लिए आप इसकी कोई भी हेल्दी टिप की कटिंग ले लीजिए, तीन से चार इंच की कटिंग को ले लीजिए, किसी भी मिट्टी में लगा देंगे, बहुत आसानी से सात से आठ दिन में इस पौधे की कटिंग जो है वो ग्रो हो जाती है। सारा साल इन पौधों के ऊपर टाइम टू टाइम बहुत ही हैवी फ्लावरिंग होती रहती है। आज की इस वीडियो में मैंने आपसे बहुत से ऐसे खूबसूरत परमानेंट फूलों वाले पौधों की कटिंग को लगाना बताया है, वो भी अपडेट के साथ। इन पौधों को नर्सरी जाके खरीदने की ज़रूरत नहीं है, बस ज़रूरत है तो अपने आसपास नज़र दौड़ाने की। आपके सराउंडिंग एरिया में ये पौधे बहुत ज़्यादा ग्रो किए जाते हैं, वहाँ से आप इन फूलों वाले पौधों की कटिंग को फ्री में लाकर अपने गार्डन में ग्रो कर सकते हैं। आई होप आज की वीडियो सबके लिए यूज़फुल रही होगी। वीडियो अगर आपको थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो please do like, share, comment and subscribe my channel. Thank you friends, stay blessed and bye bye.